आज हम बनाएंगे पाइदान पहले हमें कार्डबोर्ड लें परकार और पैंसिल की साइटा से गोल गोला बनाएं इस तरह से फिर चाको से कट कर देंगे इस तरह से फिर हम चाकवी चायता से छोटे-छोटे कट लगाएंगे इस तरह से इस तरह से पूरे में कट लगाना है छोटे-छोटे ऐसे फिर एक थागा ले फिर इस तरह से लगाएंगे इस तरह से पूरे में लगाना है फिर काट लगा दें बीस चैंटर में और फिर कैसे से कारते हैं अब कैंची से कट कर दें अब पूरानी लेसेज अगर नई लेसेज यह तरह नई लेसेज से बना सकते हैं अगर कपड़ा हो कपड़े से जल्दी बनेगा अगर यह थोड़ी पतली है पतली लेसेज है और मोटी से बना सकते हैं पहले पांच तागी नीचे रखें, पांच उपर इस तरह से करते जाएं फिर तीन तीन रखें, तीन नीचे, तीन उपर, फिर दू, फिर एक इस तरह से बनाएं इस तरह से बन जाएं अब लेश पूरी हो जाएं तो जॉइंट करें दूसरे कलर का अलग अलग कलर से बनाएंगी तो बहुत अच्छा लुक आता है अब एक कलर और जोड रहे हूं फिर पूरा होने पर कांट लगा दें यहां सुई से सिल दें मैं यहां सुई से सिल रहे हूं यहां सुई सिल लगा दें अब हम हर रागे को निकाल देंगे यहां कैंची से कट कर सकते हैं थोड़ा दूर से मैं एक एक करके निकाल रहे हूं फिर कैंची से कट कर दूंगी इस तरह से निकाल दें कट कर दिया अब इस तरह से गांट लगा देंगे इस तरह से पूरे में गांट लगा देंगे फिर एक बार और गांट लगा देंगे इस तरह से यह हो गया पाइता हां बहुत अच्छा पाइता है कर दो